है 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 यह निट वी एनम के में आप लोगों का बहुत बहुत स्वागत है तो सब्सक्राइब बड़ा ही खुब्सूरत सा निमेरिका है बच्छों जिसको सॉल्व करने पर बहुत ही प्राप्लम होता है और इसका एंसर मैक्सिमिम बार हो लोग क्या करते हैं तो आज हम लोग समझेंगे कि इस प्राप्लम को कैसे सॉल्व कर सकते हैं तो सबसे पहले कोश्चन मैंने देता हूं प्राप्लम कैल्कुलेट मोलारिटी आफ वाटर डेंसिटी आफ वाटर इस वन ग्राम पर एमल यह यह यहाँ पर की रेंग पर देख रहूं मैं पूरी करीके से क्लारिटी के साथ में नुमेरिकल दिख रहा है बिलकुल दिख रहा है तो इसका बिसीकली जो एंसर होता है वो कितना होता है 55.56 इतना आता है इतना आता है मोल पर लिटर इतना होता है तो अब यही प्रॉब्लम है कि कैसे आता है इसको समझना है तो अब यह को ध्यान से समझेंगे सबसे पहले फॉर्मॉला लिखेंगे तो मोलारिटी बराबर सब्टusto मोलाररिटी तो मोलार इलटी क्या होता है नमबर आफ मोल्स आफ सॉल्यूट निचे क्या होगा सब्सक्राइच कि में होगा अब ज़िधना इसक्राइच यहां पर क्या लिखेंगे मोलारटी आफ要 आफ वाटर इस इपल डू नमबर आफ मोल्स आफ सॉल्यूट डिवाइड वाई क्या होगा वल्यूम आफ सॉलूचन यही होगा ने बच्चो यानि मोल्स आफ अफ सॉल्यूट यहां पर तो बैसिकली हम लोग वाटर ले लेंगे अब देखो इसको कैसे आगे बनाते हैं है तो यहां पर ध्यान जेंगेजिया नियान पर देंसिटी रख्ता है यहां कि कित抗वह न इसलिखता है् हो जाएगा क मॉलस से निकाले के लिए उन पर पता चल गया मोलस कैसे निकालते हैं n is equal to w by m weight upon molar mass तो पता चल गया 1000 divided by 18, 18 कहां से आ गया h2 2 into 1 plus solar तो जल का जो molar mass होता है वो 18 होता है तो 1000 बटे में 18 हो गया अब molarity 1 liter solution से define करते हैं तो यहां पर क्या आ जाएगा volume up solution 1 आ जाएगा यहीं आ रहेगा अब जब इसको solve करेंगे यह तो उपर सर जाएगा तो m is equal to 1000 into 1 18 तो m is equal to 1000 divided by 18 तो इसको जब calculate करते तो 55.56 mol per liter आपका answer आ जाता है एक बार देख लो clarity के साथ दिखरा है हां दिखरा है तो इतना तुम्हारा बेटा क्या होता है इतना तुम्हारा एंसर यहां पर आ जाता है इस तरीके से तो इस problem को इस तरीके से डिल करते हैं इस तरीके से तो आज के इस टॉपिक को यहीं पर समाप्ट करते हैं मिलते हैं इस वीडियो में तब तक के लिए धन्यवाद नमस्कार